हेलो दोस्तों, cruciate में आपका स्वागत है। One place for sports injury and joint replacement solutions. Hello दोस्तों, cruciates में आपका स्वागत है। मैं doctor Nagendra Prasad, sports injury and joint replacement surgeon. आज हम बात करेंगे MPFL अथवा medial patellofemoral ligament क्या होता है, इसका काम क्या है और MPFL tear हुआ तो आपको क्या करना चाहिए। अंत तक हमारे साथ बने रहिए और हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारा नी जॉइंट तीन हड्डियों से बना रहता है, फीमर, टिबिया, पटेला, जिसको हम नी कैप बोलते हैं। नी कैप लीवर आर्म के जैसे काम करता है, ये घुटना मोड़ने में और सीधा करने में मदद करता है। MPFL अथवा medial patellofemoral ligament knee cap के मीडियल साइड में रहता है और घुटना मोड़ते समय पटेला को बीच में पकड़ के रखता है और बाहर नहीं निकलने देता। MPFL tear सामान्य तौर पर चोट के बाद patellar dislocation होने से होता है। अधिकांश लोगों में पटेला डिसलोकेशन होने के बाद अपने आप रिड्यूस भी हो जाता है। एक बार MPFL tear होने के बाद घुटने में बार बार लचक आ सकती है, सीढ़ी चढ़ने में और दौड़ने में दिक्कत आ सकती है, पटेला बार बार डिसलोकेट हो सकता है, नी कैप की कार्टिलेज डैमेज होने के वजह से आर्थराइटिस भी डेवलप हो सकता है। चोट के बाद नी कैप बार बार बाहर की तरफ जा रहा है अथवा डिसलोकेट हो रहा है तो ये MPFL tear का लक्षण हो सकता है। इसको नेग्लेक्ट नहीं करना चाहिए। इसका सही इलाज नहीं किया तो नी कैप और फीमर के बीच में फ्रिक्शन बढ़ जाता है। इसके वजह से कार्टिलेज डैमेज होके ChondromalaciaPatellae वरना आर्थराइटिस डेवलप हो जाता है। MPFL tear का सही पता करने के लिए MRI सबसे बेहतरीन जांच है। ऐसे sports injury specialist मैं तीन टेस्ला MRI का सलाह देता हूँ। इलाज का बारे में बात किया तो सारे MPFL tear के लिए सर्जरी की ज़रूरत नहीं होती। सही समय पर सही इलाज किया तो सर्जरी से बच सकते हैं। पार्शियल MPFL tear है तो बिना सर्जरी से ठीक कर सकते हैं, मगर कंप्लीट MPFL tear के साथ नी कैप बार बार डिसलोकेट हो रहा है तो सर्जरी करना ज़रूरी है। MPFL surgery एक एक्स्ट्रा आर्टिकुलर सर्जरी है। इसको मिनी ओपन टेक्निक से किया जाता है। इसमें पहले एक हैमस्ट्रिंग टेंडन को हार्वेस्ट करते हैं। इसको इस्तेमाल करके डबल बंडल MPFL reconstruction किया जाता है। हम ज़्यादातर खिलाड़ियों में हैमस्ट्रिंग ग्राफ्ट के साथ fiber tape internal brace करते हैं। ये नए लिगामेंट को और मजबूती देता है और जल्दी स्पोर्ट्स में वापस जाने के लिए मदद करता है। MPFL reconstruction with fibre tape internal bracing एक लेटेस्ट टेक्निक है, आजकल बहुत इस्तेमाल हो रहा है। इसके बारे में और जानकारी के लिए नीचे दिया हुआ नंबर पे अपना MRI भेज के एक्सपर्ट ओपिनियन ले सकते हैं। धन्यवाद।